नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Smart News India में। इस वक्त की एक बड़ी खबर मौसम विभाग के द्वारा मंगलवार को महाराष्ट्र में अगले चार दिनों तक भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी है। वहीं मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने राज्य प्रशासन के अधिकारियों को एहतियात बरतने और यह तय करने का निर्देश दिया है कि जानमाल का कोई नुकसान न हो। इसके अलावा राज्य सरकार ने बाढ़ प्रभावित तटीय कोंकण में NDRF और एसडीआरएफ की 24 टीमों को तैनात कर दिया है, जो कि हालात से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार है। एक आधिकारिक बयान के अनुसार मुंबई के पास स्थित रायगढ़ जिले में कुंडलिका नदी खतरे के निशान के ऊपर बह रही है। जी हाँ, यानी अगर इसी तरह बरसात होती रही तो कुछ ही घंटों के अंदर जी हाँ नदी जो खतरे के निशान से ऊपर बह रही है उसकी वजह से आसपास के इलाकों में बाढ़ आ सकती है। आप सभी को पता है कि चिपलून में जिस प्रकार से बाढ़ ने तबाही मचाई थी उसको देखते हुए पहले से ही एहतियात बरता जा रहा है और चौबीस टीमें तैनात है जहां जहां पर भी उम्मीद है कि बाढ़ आ सकती है। मुंबई और उसके पड़ोसी जिलों में मंगलवार सुबह से ही भारी बारिश चालू है और कुछ स्थानों पर बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है, जिसके चलते IMD ने दक्षिण कोंकण क्षेत्र और गोवा के लिए ऑरेंज अलर्ट और उत्तरी कोंकण, उत्तर मध्य एवं दक्षिण मध्य महाराष्ट्र और मराठवाड़ा क्षेत्रों के लिए येलो अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम विभाग के द्वारा बताया गया है कि आने वाले समय में जी हां ऑरेंज अलर्ट के साथ साथ 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं भी चलेगी, जिसकी वजह से पेड़ पौधों के गिरने की संभावना सबसे ज्यादा रहती है। तो कहीं ना कहीं मुंबई पूरी तरह से बेहाल है। मानसून की शुरुआती दौर में जुलाई में ही जी हां हालत इस तरह पतली हो चुकी है कि सड़कों पर भीषण पानी जमा है, जिसकी वजह से बच्चों के स्कूल्स वगैरह भी जो है जल्दी बंद कर दिए गए। तो सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए और बेवजह सड़कों पर बिल्कुल ना निकले। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।